आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ एक ऐसी healthy recipe जो आपके immunity power को एकदम strong रखेगा और आप हर तरे के virus से लड़ पाएंगे आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ sprout chart जिसे हम healthy होने के साथ tasty भी बनाएंगे तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और इस चाट की recipe को आप भी try करें और इसे जरूर खाएं क्योंकि आज के time में इसकी बहुत ज़रूरत है चलिए आज की ये super healthy और tasty recipe हम शुरू करते हैं new recipes के लिए चैनल को subscribe करें साथ ही bell icon पे भी ज़रूर ख्लिक करें उससे आपको मेरी वीडियो के सारी notification सबसे पहले मिलेंगे sprout chart बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बोल में काले चने डाल देंगे तो sprouted काले चने ले ले और काले चने बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होते हैं इसमें होता है iron, phosphorus जो हमारी humoglobin को बढ़ाता है और जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है तो काले चने ले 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 काले चने अगर आप घर पे sprout बनाना चाते हैं तो एक राते से पानी में भिगा दे पूरी रात फिर इससे साफ कपड़े में बांध कर एक से दो दिन के लिए कहीं टांग दे उससे आपके sprout बन जाएंगी इसी के साथ मैंने या पर यह मूंग दाल लिए है तो यह ग्रीन वाली मूंग दाल है जिसे मैंने sprout किया हुआ है तो मैंने इसे घर पी किया है, आप चाहे तो रेडी मिट पी ले सकते हैं या जो मैंने तरीका बताया है, इस तरह से आप घर पे ही स्प्राउट बना सकते हैं तो मैंने आधा कब डाल डाल दी, इसी के साथ हम दो बड़े चमच डाल देंगे, roasted mumfali, तो mumfali को roast कर लिया है, मैंने फिर इसमें डाल दिया है, इसी के साथ हम डाल देंगे 80 ग्राम पनीर, तो मैंने पनीर के छोड़ छोड़े क्यूब्स किये हैं, इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ, यह रौ मैंगो, तो एक बड़ा चमच यहां पर यहां पर यह कच्चा आम डाल दें, इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा इसमें, अगर आपको रौ मैंगो का फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसे इसका खाना पसंद है तो हरी मिश डाल दे और हरा धनिया डाल देंगे, दो बड़ी चमच तो बारी कटा हुआ हरा धनिया डाले हरा धनिया जरूर यूज़ करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, इसी के साथ एक चोटा ही चोड़ा चमच यहां पर काली मिश का प बड़ी चमच लैमन जूस, तो यहां पर निम्बू करस डाल दें, तो हमने इसमें सारी चीज़े अच्छे से एड़ कर दी हैं, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो इसे अच्छे से मिला दे स्पून से, और आप देखी सकते हैं, देखने में बहुत ज़ादा ट तो मैंने इसे हलका सा टॉस भी कर लिया है, ताकि एच्छे से मिक्स हो जाए, तो यहां पर लग रही है ना, हमारी स्प्राउट चाट एकदम टेस्टी, तो यहां पर इसे हम सर्फ कर लेते हैं, और इसे आप चाहें तो वेट लोस में खाएं, और इम्मिनिटी बूस्टर तो यह है ही, बहुत ही जादा हेल्दी है यह, और अगर आपको कुछ हेल्दी खाने का मन कर रहा है, तो भी आप इस ट्राइ कर सकते हैं, अगर आपको आज की रेसेपी इच्छे लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, और से शेयर करना बिलकुल न बोलें, और चैनल से जुड़े निकले, सब्सक्राइब ज़रूर करें, तो फिर मिलते हैं इक और ने रेसेपी के साथ,